नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश की खतौली विधानसभा सीट से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दें कि खतौली में तीन पार्टियों के गठबंधन के प्रत्याशी मदन भैया की बाईस हजार एक सौ पैंसठ वोटों से ऐतिहासिक जीत हो चुकी है। खतौली में आपको बता दें कि चंद्रशेखर आज़ाद ने खूब मेहनत की। चंद्रशेखर आज़ाद ने जो दलित समाज का वोट बैंक है वो आरएलडी के प्रत्याशी को दिलवाने का काम किया और चंद्रशेखर आज़ाद की जो मेहनत थी वो कामयाब हो गई है। और आपको बता दें कि चंद्रशेखर आज़ाद पर खतौली की जनता ने विश्वास जताया है। चंद्रशेखर आज़ाद ने कहा था कि मेरे जन्मदिन पर मुझे वोटों के रूप में तोहफा दे देना, तो ऐसा ही किया है और जनता ने आपको बता दें कि भरपूर समर्थन चंद्रशेखर आज़ाद के ऊपर दिखाया है, भरपूर प्रेम आरएलडी के प्रत्याशी मदन भैया को दिया है। बाईस हजार वोटों से ऐतिहासिक जीत हुई है। मैनपुरी में डिम्पल यादव जीत गई हैं, तो वहीं आपको बता दें कि रामपुर सीट में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी आसिम राजा हार गए हैं। वहां पर बीजेपी जीती है रामपुर में। मैनपुरी में डिम्पल यादव एक लाख से ज़्यादा वोटों से जीती हैं, तो वहीं खतौली में भी इनके गठबंधन का प्रत्याशी जीत गया है। अब गठबंधन में जो है चंद्रशेखर आज़ाद की भागीदारी बढ़ सकती है, ऐसा बताया जा रहा है। इस ऐतिहासिक जीत पर चंद्रशेखर आज़ाद के लिए जयंत चौधरी ने लिखा कि चंद्रशेखर आज़ाद भाई को उत्तर प्रदेश में गठबंधन की जीत के लिए मेरी तरफ से कलाकंद बकाया है। इसी का रिट्वीट करते हुए चंद्रशेखर आज़ाद ने भी लिख दिया कि बिल्कुल जयंत चौधरी भाई, कलाकंद तो बकाया है, लेकिन अब साथ मिलकर ही खाएंगे। ये आपको बता दें कि चंद्रशेखर आज़ाद ने बड़ी बात बोली है कि अब साथ मिलकर ही खाएंगे। इसका मतलब है कि आगे की जो भी रणनीति रहेगी, आगे जो भी चुनाव होंगे, वो साथ मिलकर ही आपको बता दें कि चुनाव लड़ेंगे। एक भाईचारा बनाया, एक गठबंधन के तौर पर ये बड़ा S C, S T, O B C, minority के नेताओं को एकजुट करने की जो आपको बता दें कि एक पहल चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा की गई है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और इससे जो है अब बहुजन समाज का जो है कहीं ना कहीं राज स्थापित होता हुआ नजर आ रहा है। चंद्रशेखर आज़ाद ने लिखा कि मैंने खतौली की जनता से अपने जन्मदिन का तोहफा मांगा था, खतौली की जनता ने मदन भैया को जिताकर वह तोहफा मुझे दे दिया है। आपके प्यार और समर्थन से हम इसी तरह भाईचारे को कायम रखकर सदैव नफरत को हराते रहेंगे। यूपी में गठबंधन की जीत पर सभी साथियों को बहुत बहुत बधाई और मंगल कामनाएं। चंद्रशेखर आज़ाद ने मदन भैया को बधाई दी है और उन्होंने कहा कि हम इसी तरीके से गठबंधन चलाते रहेंगे और जो है दलित समाज के लिए अंतिम सांस तक संघर्ष करेंगे और दलित समाज का राज स्थापित करने में जो भी करना पड़ेगा, गठबंधन हो चाहे वो कोई भी कदम हो, हम मेहनत करेंगे और इस देश में शोषित वंचित समाज के हक अधिकारों के लिए लगातार संघर्षरत रहेंगे। आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।